Hello students, welcome back to your own channel Yasir Ali classes. So students, अभी तक जैसा कि आपको पता है कि हमने ट्वेल्थ की जो Accountancy की सीरीज स्टार्ट की है उसमें ऑलरेडी हम तीन पार्ट तीन लेक्चर अपलोड कर चुके हैं। I hope you really enjoyed. Okay, तो आपको बहुत अच्छे से वो समझ में आ रहा होगा, बहुत अच्छे से सारी चीजें क्लियर हो रही होंगी। तो आइए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पार्ट फोर में हम लेकर आए हैं preparation of profit and loss appropriation account. Profit and loss appropriation account का मीनिंग क्या है, उस profit and loss appropriation account में कौन-कौन से आइटम्स रिकॉर्ड होते हैं, ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले profit and loss appropriation account के बारे में बात कर लेते हैं कि बेटा ये जो profit and loss appropriation account है ये किस चीज की बात करता है। तो यहां से आपको जाहिर है साफ नजर आ रहा होगा कि profit and loss appropriation account किसकी बात करेगा, प्रॉफिट की और किसकी, लॉस की। तो बेटा बिजनेस में जब भी वर्ड प्रॉफिट आता है इट डजंट मीन कि वो सिर्फ प्रॉफिट की बात हो रही है, it means profit includes loss also. अगर आपको भाई हर बार ये ये चीज नहीं है, इस चीज की प्रोबेबिलिटी नहीं है, पॉसिबिलिटी नहीं है कि हमेशा आपको बिजनेस में प्रॉफिट ही होगा, यानी कि प्रॉफिट इंक्लूड्स लॉस ऑल्सो, यानी कि लॉस होने की भी अनसर्टेनिटी आपको फ्यूचर में हो सकती है। ओके, तो profit and loss appropriation, so appropriation का मतलब होता है distribution, appropriation mean distribution. किस चीज का distribution, प्रॉफिट और लॉस का distribution किसके बीच में, partners के बीच में, ठीक है। सो क्लास 11 स्टैंडर्ड में बेटा आप लोगों ने rules of, uh, debit and credit पढ़ा, तो वहां पर आपने पढ़ा होगा मॉडर्न अप्रोच और ट्रेडिशनल अप्रोच। ट्रेडिशनल अप्रोच यानी कि ब्रिटिश अप्रोच में आपने अकाउंट्स को दो पार्ट्स में बाइफर्केट किया था, पर्सनल अकाउंट और इम्पर्सनल। पर्सनल अकाउंट के फर्दर तीन पार्ट्स थे, नेचुरल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन और पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव। और जो आपका, अ, इम्पर्सनल अकाउंट था उसके दो पार्ट थे, एक रियल और एक नॉमिनल। तो बेटा नॉमिनल अकाउंट जो था वो डील करता था प्रॉफिट और लॉस से और एक्सपेंसेस और, अ, प्रॉफिट लॉस से, एक्सपेंसेस इनकम से, इन सबसे डील करता था। बेटा यहां पर भी प्रॉफिट और लॉस की बात चल रही है, so it means P&L appropriation account बेटा कौन सा अकाउंट होगा, it is a nominal account. कौन सा अकाउंट होगा वो, नॉमिनल अकाउंट। किस बेसिस पे बनने वाला है बेटा वो, नॉमिनल बेसिस पे बनने वाला है। किस पे बनने वाला है, नॉमिनल बेसिस पे वो बनने वाला है। अब नॉमिनल बेसिस का मतलब क्या होता है कि नॉमिनल बेसिस पे कैसे बनेगा बेटा, जितने भी एक्सपेंसेस और लॉसेस होंगे, okay, all the expenses and losses, वो सब क्या होंगे बेटा, डेबिट। जितने भी एक्सपेंसेस लॉसेस होंगे उनको हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, ओके। और जितनी भी इनकम्स और गेन्स होंगे, जितनी भी क्या होंगे, इनकम्स होंगी और क्या होंगे, गेन्स होंगे, उनको हम क्या करने वाले हैं बेटा, क्रेडिट करने वाले हैं। अब ये एक्सपेंस और लॉस, इनकम और गेन किसके लिए होना चाहिए बेटा, एक्सपेंस और लॉस और इनकम और गेन किसके लिए होना चाहिए, बिजनेस के लिए, यानी कि किसके लिए बेटा, फर्म के लिए। तो क्लास 11th में बेटा हमने पढ़ लिया था what is accounting. Accounting is nothing but it is a language of business. बेटा जैसे इंग्लिश एक लैंग्वेज है, हिंदी एक लैंग्वेज है, ऐसे ही Accountancy भी यानी कि अकाउंटिंग का एक लैंग्वेज है। किसकी लैंग्वेज है बेटा, अकाउंटिंग। बिजनेस की लैंग्वेज को क्या बोला जाता है, अकाउंटिंग बोला जाता है। तो एक्सपेंस और लॉस किसके लिए देखना पड़ेगा हमें, फर्म के लिए। एक्सपेंस लॉस क्या है, और फर्म के लिए इनकम और गेन क्या है, तो बेटा वो रिकॉर्ड होगा। फर्म के लिए जो एक्सपेंस और लॉस होगा उसको हम क्या करेंगे, दैट शुड बी डेबिटेड, और जो फर्म के लिए इनकम और गेन होगा दैट शुड बी क्रेडिटेड। यानी कि बेटा क्या देखना है, फर्म का होना जरूरी है, यानी कि फर्म को देखना, यानी कि बिजनेस के लिए अगर एक्सपेंस और लॉस है तो उसको डेबिट करेंगे कोई भी चीज, और अगर बिजनेस के लिए इनकम और गेन है तो वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। आई होप ये बात क्लियर हो चुकी होगी बहुत अच्छे से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं ये P&L appropriation है क्या। बेटा P profit and loss appropriation account is nothing but it is the extended form of, यानी कि एक्सटेंडेड वर्जन। क्या है बेटा ये एक्सटेंडेड वर्जन है। किसका एक्सटेंडेड वर्जन है, Profit and Loss Account का। किसका, Profit and Loss Account का। यानी कि Profit and Loss Account के बाद एक अकाउंट और प्रिपेयर होता है, वो क्या है, Profit and Loss Appropriation Account। यानी कि बेटा सोल प्रोप्राइटर के टाइम पर Net Profit जब हम निकालते थे या नेट लॉस निकालते थे by preparing Profit and Loss Account, but यहां पर क्या है, Partnership बिजनेस में जो भी प्रॉफिट और लॉस अर्न किया है that should be distributed between और among the partners in their agreed profit sharing ratio. Got it? तो क्या है, during the partnership Profit and Loss Appropriation Account is prepared, यानी कि बेटा Partnership के टाइम पर ही ये अकाउंट प्रिपेयर होता है। तो ये चीज ऑलरेडी आपको क्लियर हो गई। This is merely an extension, this is merely an extension of Profit and Loss Account and it's prepare to show. अब बेटा प्रिपेयर टू शो क्या शो होगा इसमें वो जरा देख लेते हैं। इट्स प्रिपेयर टू शो क्या, net profit is distributed among the partners, यानी कि जो भी नेट डिविजिबल प्रॉफिट है वो partners में क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा, इसलिए बोलते हैं net divisible profit, distributed profit. और जो Net Profit नहीं है क्या हो सकता है, नेट लॉस भी हो सकता है जो partners में क्या होगा बेटा, डिस्ट्रीब्यूट होगा। क्लियर हो गई ये बात, बताइए क्लियर है ये बात। अब देखो इसमें क्या क्या आएगा, items of Profit and Loss Appropriation Account। अभी आइटम्स बेटा किसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखेंगे, फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा एक्सपेंस है दैट शुड बी डेबिटेड, कौन सा इनकम है दैट शुड बी क्रेडिटेड। यानी कि एक्सपेंसेस आएंगे डीआर साइड पे और इनकम बेटा किस साइड पे आएंगी, क्रेडिट साइड पे, ठीक है। तो वन बाय वन आइटम्स को देखेंगे। सबसे पहला आइटम है बेटा हमारे पास इंटरेस्ट ऑन partners capital, यानी कि बिजनेस में पैसा बेटा किसने लगाया, पार्टनर ने। ओके, बिजनेस में पैसा किसने लगाया, पार्टनर ने। ओके, बिजनेस का मतलब कहां पे लगाया पैसा, फर्म में। कहां पर लगाया पैसा, फर्म में। अब बताओ बेटा जो पैसा लगाया गया है बिजनेस में, यानी कि फर्म में पार्टनर ने पैसा लगाया, अब ये जिम्मेदारी किसकी बनती है, फर्म की, यानी कि बिजनेस की बनती है कि बिजनेस पैसा कमा कर दे। बिजनेस पैसा कमा कर किसको देगा, पार्टनर को। किसके फॉर्म में, इंटरेस्ट के फॉर्म में। किसके फॉर्म में, इंटरेस्ट के फॉर्म में। अब बताओ बेटा ये इंटरेस्ट कौन पे कर रहा है, इंटरेस्ट कौन पे कर रहा है, interest paid by the firm. किसको, to the partner on their capital, यानी कि पार्टनर को इंटरेस्ट पे कौन कर रहा है बेटा, फर्म पे कर रही है। तो ये इंटरेस्ट जो है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यानी कि आईओसी, ये आईओसी फर्म का क्या हो गया, एक्सपेंस। क्या हो गया, एक्सपेंस। और एक्सपेंस का नेचर क्या होता है, एक्सपेंस का नेचर क्या होता है, यानी कि जितने भी एक्सपेंस होंगे वो किस साइड में रिकॉर्ड होंगे बेटा, डेबिट साइड में। बताओ ये बात भी समझ में आ गई होगी, अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं कि जी अगला पॉइंट हमारे पास क्या है, ठीक है। अगला पॉइंट है इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, यानी कि पैसा कौन निकालेगा बिजनेस से, पैसा कौन निकालेगा बेटा, पार्टनर। ड्रू कौन करेगा बिजनेस से पैसा, पार्टनर करेगा। अब पार्टनर ने पैसा ड्रू करा, अब पार्टनर ने पैसा ड्रू करा तो interest on drawings, interest on drawings कौन पे करेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स कौन पे करेगा बेटा, पार्टनर पे करेगा। किसको, किसको पे करेगा बेटा, फर्म को पे करेगा।
तो अब जो पैसा है, अब जो पैसा है वो बेटा किसको मिल रहा है, अब जो पैसा है वो किसको मिल रहा है, फर्म को मिल रहा है। किससे मिल रहा है, पार्टनर से मिल रहा है। तो ये फर्म का क्या है, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स फर्म का क्या है, ये गेन है। क्या है फर्म का, गेन है। और गेन बेटा किस साइड में रिकॉर्ड होगा, क्रेडिट साइड में। कहां रिकॉर्ड होगा, क्रेडिट साइड में। तो आईओसी रिकॉर्ड हो गया डेबिट साइड में, आईओडी रिकॉर्ड हो गया क्रेडिट साइड में। आई होप ये दोनों पॉइंट आपको क्लियर हो चुके होंगे, ठीक है। अगला आता है बेटा हमारे पास जनरल रिजर्व। क्या होता है जनरल रिजर्व, यानी कि सम टाइम फर्म अपने प्रॉफिट्स को रिजर्व में ट्रांसफर कर देती है। फर्म अपने प्रॉफिट्स को कहां ट्रांसफर कर देती है बेटा, रिजर्व में। तो जब प्रॉफिट को रिजर्व में ट्रांसफर किया जाएगा, यानी कि प्रॉफिट की हेल्प से रिजर्व क्रिएट होंगे, तो प्रॉफिट तो डिक्रीज हो जाएगा। प्रॉफिट क्या हो जाएगा, डिक्रीज। और बेटा प्रॉफिट का नेचर होता है क्रेडिट, और क्रेडिट कैसे डिक्रीज होता है बेटा, डेबिट से। कैसे डिक्रीज होगा, डेबिट से, ठीक है, क्लियर है। तो अभी तक हमने तीन आइटम देखे, interest on capital, interest on drawings और general reserve. Interest on drawings बेटा क्रेडिट साइड पे आ रहा है, बाकी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और जनरल रिजर्व कहां पर आ रहे हैं बेटा, डेबिट साइड पे, क्योंकि ये फर्म के प्रॉफिट्स को क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, और इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स फर्म के प्रॉफिट्स को क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहा है, ठीक है। अगला, अगला क्या आएगा बेटा, सैलरी और कमीशन टू पार्टनर, यानी कि किसी पार्टनर को सैलरी मिल रही है और क्या मिलेगा, कमीशन मिलेगा। किससे मिलेगा बेटा, फर्म से। किससे मिलेगा, फर्म से। तो सैलरी और कमीशन देना फर्म के लिए क्या हो जाएगा, उसका एक्सपेंस। एक्सपेंस हो जाएगा तो किस साइड में रिकॉर्ड होना चाहिए बेटा, ये भी डेबिट साइड में। कहां रिकॉर्ड होना चाहिए, डेबिट साइड में। तो बेटा डेबिट साइड में हमारे पास कितने आइटम आ गए, तीन आइटम आ गए डेबिट साइड में। कौन कौन से, interest on capital, general reserve, salary और कमीशन। और क्रेडिट साइड में सिर्फ क्या आया, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स। क्या आया, सिर्फ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स। कहां पर आया बेटा, क्रेडिट साइड में नजर आएगा। अब ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, अब आपको बहुत ध्यान से बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझनी है। ओके, मैं जरा आपको यहां पर अपने नोटपैड पे लेके चलता हूं, ठीक है। नोटपैड देखेंगे बेटा एक मिनट, और नोटपैड पे आपको और ज्यादा क्लियरिटी होगी, ठीक है। जरा समझते हैं बेटा, नोटपैड पे यहां पे समझ लेते हैं, ठीक है। आइए यहां पर बेटा आप देख लेते हैं हम, देखो चलो हम कौन सा अकाउंट बना रहे हैं, हम profit and loss appropriation account. कौन सा अकाउंट बना रहे हैं, profit and loss appropriation account. तो यहां पे लिख दिया, क्या लिखेंगे, जो अकाउंट बनाएंगे वो लिख देंगे profit and loss appropriation account, ठीक है, profit and loss appropriation account, ठीक है। तो बेटा जो अकाउंट बनाएंगे, मैंने क्या कहा, उसको हम लिख लेंगे profit and loss appropriation account. Okay okay, so यहां पर हम नोटपैड पे बेटा समझेंगे profit and loss appropriation account के बारे में, ठीक है। तो लिख लेते हैं यहाँ पे profit and loss appropriation account, ठीक है, profit and loss appropriation account. जिस साल का बनाएंगे लिख देंगे फॉर द ईयर एंडेड, जिस साल का बनाएंगे, ठीक है। बहुत अच्छे से सीखेंगे बेटा किस तरह से, देखो प्रेजेंटेशन आर्ट है, है ना, ये चीजें आर्ट है। तो बेटा ये चीज आर्ट है तो हर कोई आर्टिस्ट तो हो नहीं सकता है ना, तो प्रेजेंटेशन भी एक आर्ट है, है ना, और हर कोई आर्टिस्ट हो नहीं सकता, ठीक है। तो हम कोशिश करेंगे फिर भी बनाने के लिए कि आपको अच्छे से प्रेजेंट किया जाए यहाँ पर। ओके, तो ये बेटा हम एक अकाउंट बना रहे हैं, ठीक है। अकाउंट के कितने कॉलम होंगे हमारे पास, यहाँ पे चार कॉलम होंगे वैसे तो, है ना, एक पर्टिकुलर्स का, एक अमाउंट का, फिर एक पर्टिकुलर्स का, फिर एक अमाउंट का, दो डेबिट, ओके, डेबिट साइड पे पर्टिकुलर अमाउंट और एक क्रेडिट साइड पे पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है। तो दो कॉलम ये बन गए और एक ये लाइन और यहाँ पे करेंगे, दो कॉलम यहाँ पर हमारे रेडी हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर भी, अब देखो इसको हम यहाँ पे करते हैं, ठीक है, ये अब हमारा अकाउंट का परफॉर्मा ये बन गया, ठीक है। ओके, अब ध्यान दो बेटा, अब हम यहाँ पे क्या क्या लिखेंगे, ठीक है। यहाँ लिखा हमने पर्टिकुलर्स, ठीक है, पर्टिकुलर्स, ये हमारे पास अमाउंट का कॉलम है, यहाँ पर भी पर्टिकुलर्स, ठीक है, और यहाँ पर अमाउंट, ठीक है। बेटा अकाउंट ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड है और लेफ्ट हैंड साइड को हम बोलते हैं डेबिट साइड, ये हमारे पास राइट हैंड साइड है, इसको हम बोलते हैं बेटा क्या, क्रेडिट साइड। बेटा स्टार्टिंग में अभी आपको क्या बताया गया था, स्टार्टिंग में बेटा मैंने एक चीज आपको क्लियर करी थी कि हमारे पास हमने एक चीज ये बताई थी बेटा आपको कि profit and loss appropriation account एक एक्सटेंडेड फॉर्म है, एक एक्सटेंडेड वर्जन है किसका, Profit and Loss Account का। And profit and loss account reveals net profit और नेट लॉस। और हमारा P&L appropriation account का जो स्टार्टिंग पॉइंट है ईदर Net Profit और नेट लॉस। अगर Net Profit स्टार्टिंग पॉइंट है तो बेटा प्रॉफिट है तो क्रेडिट साइड पे लिखा जाएगा, तो यहाँ पे आ गया बाय Net Profit, यहाँ पे क्या आ गया बेटा बाय Net Profit, जो भी Net Profit का अमाउंट क्वेश्चन में होगा वो आ जाएगा। तो या तो स्टार्टिंग पॉइंट Net Profit होगा या फिर क्या होगा नेट लॉस। अगर नेट लॉस है तो बेटा वो किस साइड में नजर आएगा, डेबिट साइड पे, according to nominal account net loss, ठीक है। इतना बेटा ये चीज क्लियर है। अब ध्यान दो, this profit and loss appropriation account is prepared by firm itself, यानी कि बेटा इस अकाउंट को कौन बनाता है, इस अकाउंट को कौन बनाता है बेटा, फर्म बनाती है। तो फर्म के लिए जो भी एक्सपेंसेस होंगे, फर्म के लिए जितने भी क्या होंगे एक्सपेंसेस और लॉसेस होंगे, वो सब किस साइड में रिकॉर्ड होने वाले हैं, डेबिट साइड में। फर्म के लिए जितनी भी इनकम है और गेन्स हैं वो कहां रिकॉर्ड होने वाले हैं, क्रेडिट साइड में, ठीक है। अब ध्यान दो, फर्म अपने पार्टनर को उनकी कैपिटल पर क्या पे कर रही थी, इंटरेस्ट, तो यहां पर आ जाएगा to interest on, to interest on partners capital, to interest on partners capital, यानी कि जितनी भी कैपिटल partners ने कंट्रीब्यूट की है, मान लो दो पार्टनर है ए और बी, उनकी कैपिटल पर जो भी इंटरेस्ट आएगी बेटा वो भी हम आउटर कॉलम में यहां पर लिख देंगे, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट, अब ऐसा भी हो सकता है किसी पार्टनर ने बेटा फर्म से अपने लिए ड्यूरिंग द ईयर कुछ पैसा विड्रू किया हो, यानी कि ड्रॉइंग्स की हो, तो उन ड्रॉइंग्स पर अब पार्टनर की जिम्मेदारी है कि वो किसको पैसा देगा, बिजनेस को पैसा देगा, यानी कि फर्म को पैसा देगा। जब आपने लगाया था तो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपको फर्म से पैसा मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगी, और जब आप बिजनेस से पैसा निकाल रहे हो तो बिजनेस क्या एक्सपेक्ट करेगा कि आप उसे इंटरेस्ट दोगे। और ये सब चीजें बेटा तभी होंगी जब Partnership Deed में प्रोवाइडेड होगा। अगर प्रोवाइडेड नहीं है तो ना तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ना इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, इसका खास ध्यान रखना, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा by interest, by interest on drawings.
जो भी पार्टनर है, यानी कि दो पार्टनर हैं ए और बी, कि ए ने कितना इंटरेस्ट देना है, बी ने कितना इंटरेस्ट देना है, ये आ जाएगा फर्म के पास, फर्म का हो गया गेन। ठीक है, अब ध्यान दो, जब हमने बेटा पा-, partnership की डेफिनेशन देखी थी तो उसमें क्या था, the business should be carried on by all और any of them acting for all, यानी कि उनके बिहाफ पे अगर कोई एक्ट कर रहा है तो सारे partners ने अगर डिसाइड करा तो उसको अलग से क्या दे दो, सैलरी और कमीशन दे दो। तो सैलरी और कमीशन कौन देगा, बिजनेस यानी कि फर्म। तो फर्म का क्या हो जाएगा, एक्सपेंस। ठीक है, तो यहाँ आ जाएगा to partners salary, to partners salaries और कमीशन, जो भी पार्टनर होंगे उनको सैलरी कमीशन जो भी मिल रही होगी वो यहाँ आ जाएगी। कभी कभी क्या होता है बेटा, बिजनेस में फर्म प्रॉफिट को क्या करती है, फर्म प्रॉफिट को क्या करती है, ट्रांसफर करती है। क्या करती है, प्रॉफिट को ट्रांसफर करती है। ठीक है, ट्रांसफर, ओके। तो उससे प्रॉफिट्स क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, तो डेबिट साइड में आएगा वो भी, to profit, to profit transfer, to profit transfer to reserve, to profit transfer to reserve. ठीक है, तो बेटा ये बन गया हमारा P&L appropriation account. इसके अलावा P&L appropriation account में बेटा कुछ भी रिकॉर्ड नहीं होगा। ओके, बस यही आइटम्स आएंगे। इसके अलावा सिर्फ क्या करें, टोटल। अगर क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा है, अगर क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा है तो डेबिट साइड पे जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो आएगा एनडीपी, नेट डिविजिबल प्रॉफिट। ठीक है, ये होगा क्या, ये होगा बैलेंसिंग फिगर। क्या होगा, balancing figure. And this NDP will be distributed between और among the partner in their profit sharing ratio. और अगर एग्रीमेंट नहीं है तो क्या जाएगा बेटा, इक्वल जाएगा। और अगर ये डेबिट साइड बड़ी है तो यानी कि लॉस है, एक्सपेंस ज्यादा है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एनडीएल, यानी कि नेट डिविजिबल लॉस। और ये भी किसमें बढ़ जाएगा, partners में, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बने बटेगा। ठीक है, और अगर नहीं है रेशियो तो किसमें बटेगा बेटा, इक्वली क्या हो जाएगा, ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ओके, सो बेटा ये है आपका profit and loss appropriation account, किस तरह से आपको प्रिपेयर करना है। ठीक है, अब यहां पर मैं आपको पहले ये टॉपिक नहीं पढ़ाऊंगा P&L appropriation account, मैं पहले टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, उसके बाद पढ़ाऊंगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, उसके बाद पढ़ाऊंगा सैलरी और कमीशन, उसके बाद पढ़ाऊंगा प्रॉफिट ट्रांसफर टू रिजर्व। उसके बाद जब ये सब चीजें सीख जाओगे फिर सिखाऊंगा बेटा आपको how to prepare profit and loss appropriation account, उसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आपको करेंगे। अभी तो सिर्फ आपको सिखाया है कि profit and loss appropriation account बनता कैसे है। आई होप स्टूडेंट्स ये शॉर्ट वीडियोस जो हैं आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही हैं। तो बेटा हमें मोटिवेट रखने के लिए हमें भी पता चलना चाहिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना बेटा वीडियो आपको कैसी लगी है। अपने फ्रेंड्स में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए इस वीडियो को। और yasir Ali classes का मोबाइल एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी हैं और पेड कोर्सेज भी हैं, जहां पर अगर आप एंट्रेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं लाइक amu, amu, जामिया या cuet से रिलेटेड अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए या कोई भी कोर्स चाहिए बेटा आपको हमारे मोबाइल स्टोर पर आपको ऐप, अ, जो हमारा, अ, एप्लीकेशन उस पर आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। ओके स्टूडेंट्स, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you students, thank you very much.